हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं अलीता दी बेटल एंजल के ट्वेलर 3 के बारे में फ़ल तो क्या है वो चलिए देखते हैं तो इस वीडियो में मैं फिल्म के ट्वेलर का ब्रेकडाउन नहीं करने वाला हूँ मैं आप तो सिर्फ ये बताऊंगा कि ये ट्वेलर कैसा है और इस वज़े से आप ये फिल्म देखनी चाहिए या नहीं वैल दो मिनेट 43 सेकंड के इस ट्वेलर में हमें वो सारी चीजे दिखाई गई है जो सिर्फ पर सिर्फ जेम्स कैमेरान के दिमाग से ही बाहराती है लेकिन इस फिल्म का असली ट्रेडिट जेम्स कैमेरान को नहीं बलके फिल्म के डारेक्टर रॉबर्ट रेड गुस्की को जाता है जिनोंने इसके पहले सिंसिटी जैसी फिल्म बनाई है आज सेकंड पार्ट को छोड़ जिया जाये तो लेकिन सच में फिल्म का ट्रेलर खराब है तो अब वो मुझे ये जवाब दे कि इस फिल्म के ट्विलर को देखकर उनकी क्या राय है कि ये ट्विलर हमें पूरी तरीके से फिल्म की डीटेल देता है कि फिल्म आगे कैसे बढ़ीगी और एनिमे से हट कर हमें इस फिल्म में क्या अलग दिखाया जाएगा त जेम्स केमरान का नाम जहां पर आता है तो वो फिल्म काफी जादा अलग हो जाती है जबकि आप सभी को ये बात भी पता है कि असल में इस फिल्म को डायरेक्ट जेम्स केमरान ही करने वाले थे और वो भी उस टाइम पर जिस टाइम पर VFX नाम की चीज होलिवूड में जल्द भी कोई इंटर्ड्यूस नहीं करवाता था लेकिन कुछ डीलेस की वज़े से जेम्स केमरान इस फिल्म को डायरेक्ट नहीं कर पाए लेकिन उम्हों ने इस फिल्म को प्रेड्यूस कर दिया जिस वज़े से हमें ये भी पता लगता है कि ये फिल्म जेम्स केमरान का पैशन प्रोजेक्ट था जिसे फाइनली अब वो हमारे सामने दिखाने वाले है इसी के साथ साथ जिम्स केमिरोन आवतार फिल्म से लेकर लाइक करना बिल्कों भी ना भूलिए और उसी के साथ साथ मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए लगे हाथ तो उस बैल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा थाकि मैं इस चैनल को जब भी कोई नई वीडियो अप्रोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पह